जब कोई डारेक्टर कोई चैप्टर लिग दे, बॉली बोड सब कोई डारेक्टर जब कोई चैप्टर लिग दे तो क्या होगा, फिल भी अंदाज आए अपका, वेलकम बैक तु बैक, मैं हो अजीद मिश्राप के साथ, और आज गजाने जा रहा हूँ, एक ऐसी चैप्टर क बॉली चैप्टर में नाइन, जो इस बार बोड में आने वाला है, इसके लोग कोई बहुत आते हैं, अब शॉर्ट भी, तो ये चैप्टर खाली जाने वाला नहीं है, बिल्कुल, इसके लोग कोई बार करेंगे, क्यों मैं कहा रहा हूँ कि बॉली कुट से, बॉली कुट स मेरा नाम जूकर राज काफूर और थाइट फेमस फिल में पॉबी फिल, जो रिशी काफूर सापकी थी, उसमें ही लोग काउं किया, तो के अब पास साथ, ऐसे चैप्टर लिखने वाले, ऐसे डारेक्टर ने जब चैप्टर लिखा तो उसमें भी कोई बॉली की कहानी में बॉली की जलागाई, मैंने इसकी वीडियो भी जाले हुगी है, आप अगर वीडियो देखना चाहते हैं, तो समरी बोली नाम से उसमें आपको मिल जाएगी, लेकिन आज हम बात करने जा रहे हैं, इसके कुछ इंपोर्टन कोईशन्स आएंगे, और मेरी वाईस होगी, मैं आपके सामने आप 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 जारेंगे, तो यह हैं हमारे कोशन्स और जो मैंने निकाले हैं, पहला कोशन है भोली का, आपके सामने स्क्रीन पर दिख रहा है, भोली वाज भोली रिलक्टन तो गो टू स्कूल विधा फादर, भोली क्यों नहीं जाना चाहती थी अपने भोली दिद नौ नाट नो वट आप एक नहीं जानती थी कोई स्कूल कैसा होता है, जी यह द नेवर हट अबट इट, उसने कभी नहीं सुना था उस लड़की ने, घर पे रहती थी कोई सपे कर नहीं नहीं था उसनने पाद इन था कभी स्कूल के बारे में, वह नाधर है, और इसलिए ही, she was reluctant to go to school with the father, इसलिए डरी हुई थी, कि ये इतने इस तरीके से क्यों घसीट रहा है, चलते हैं दूसरे question की तरफ, अगर आपको कुछ नहीं समझायागा, तो आप comment कर सकते हैं, at least, Did Bholi enjoy her first day in school? What made her happy on this very day? क्या Bholi ने अपना पहला देन इस्कूल में enjoy किया? और किस चीज ने उसे खुष कर दिया उस देन इस्कूल में? तो answer, it was a mixed day for Bholi, Bholi के लिए ये mixed day था, मिली जुली बात थी, क्यों? She was happy to see the girls her age, पहली चीज, पहली बात तो वो खुष थी, अपनी age की लड़कियों को देख के, और she was fascinated with the color pictures on the wall of the classroom, इदर उदर classroom में pictures लगी थी, उनसे भी खुष थी, but when the teacher asked her name, she could not answer properly, जब teacher ने answer, उसका नाम पूछा और वो answer नहीं दे पाई, और लड़कियां हसने लगी, ये था दूसरा question, और भी तरीके के, देखो हर के, हर बुक में हर तरीके से answer लिखे हुए, कहीं से भी आप कर सकते हैं, तीसरा answer, तीसरा question, how does she become a masterpiece, वो एक masterpiece कैसे बन गई, भोली masterpiece कैसे बनी, so answer है, teacher ने बनाया masterpiece, the teacher transformed a simpleton girl into a well-behaved and confident girl, teacher ने बिलकुल उस simple से लड़की को well-behaved, confident लड़की बना दिया था, भोली was a foolish and stammering girl, भोली एक foolish और हकलाने वाली लड़की तीदा, teacher put in all her hard work, teacher ने पूरा hard work लगा दिया, पूरी महनत लगा दी in transforming her, उसे बदलने के लिए into a mentally strong और educated girl में, it was really a masterpiece of the teacher, और सच में वो masterpiece थी उस teacher का, हमारा fourth question, why is Sulekha called भोली, Sulekha नाम था ना भोली का, भोली क्यों कहते थे फिर उसे, क्यों भोली बुलाया जाता था, तो answer है, Sulekha is called भोली because she is a simpleton, Sulekha को भोली इसलिए कहा जाता था, क्योंकि बड़ी simple नहीं थी, due to her suffering, some brain damage, और क्यों simple थी, क्योंकि उसके कुछ brain damages हुए, जो खाट से गिरने पर, falling off court, when she was 10 months old, जब 10 मही ने की थी, as a result, she is not as smart as children of her age, उतनी समझदार नहीं थी, जितने उसी age के बच्चे थे, तो fifth question, ये 2013 में पेपर में भी आया है, why did Bisambar's marriage with Bholi not take place, Bisambar की जो साधी थी, वो हला की पूरी क्यों नहीं हुई भोली से, जब 10 हो गया था, सब कुछ हो गया था, क्यों नहीं हुई, so Bisambar marriage with Bholi did not take place, because he had demanded a dowry, क्योंकि उसने दहेज मांग लिया, of 5000 rupees, her father for the marriage, so Bholi refused to marry, और इसलिए नहीं भोली नहीं कहा, कि मुझे सब कुछ चलेगा, लंगडा था साधी कर लेती, बुद्धा था साधी कर लेती, लेकिन जो इसलिए लालची है, I will not marry, that was the reason, Bholi did not marry, 6th question, 2014 में आए वाय, what kind of a mother was Ramlal wife, Ramlal की जो wife थी, वो किस तरीके की माँ थी, तो Ramlal wife was a traditional housewife, traditional housewife थी, उन पुराने जबानों में जासी हुआ करती थी, who believed that daughters should not be educated, जो ये विस्वास करती थी, कि लड़कियों को पढ़ाया नहीं जाना चाहिए, as it would be difficult to find husband for them, क्योंकि अगर पढ़ लेंगी, तो साधी को उन करेगा, उन से पुराने जबाने की thinking थी, she neglected looking after her bully, because he was a slow learner, और भोली पर जान देना, इस ले छोड़ दिया था उन्होंने, क्योंकि slow learner थी, 7th question, आपको खुद answer बताना है, मुझे comment में लिखके बताना है, कि इसका answer क्या होगा, comment on the title of the story, इस story के title पर comment करिए, कि क्या title है, इस story का, ये है हमारे साथ, short questions, जिस पर आपको देने हैं जवाब, और आपको बताना है, कि इनके 7th question को आपको बताना है, और long question, long question मैंने एक लिखाला है, ये dowry is a negation of a girl's dignity, discuss with the reference to the story, भोली, ये जो story है हमारी भोली, उसके reference से discuss करिए, कि जो dowry है, वो कैसे लड़कियों की dignity को, सम्मान को ठेश पहुचाती है, इसका answer लिखावा है, पढ़िए, नहीं समझाता, I'll make you understand, हर chapter के इसी तरीके के question, हम लाते रहेंगे आपके लिए, फिर से, अब बारी आगई है, फिर से आपको मेरे से मिलने की, अब होँगा मैं खुद, अब ये picture हटेंगी, और ये रहा मैं आपके सामने, तो ये था आपाला chapter, बोली और बोली के देखोंगे, question, answer, और वीडियो के लिए, आपको देखना पड़ेगा मैं, keep watching, मैं और बहुत सारी वीडियो, अब मैंने ज़्वाइस कर दिया, तो करी दिया हमार है, जाएंगे नहीं आपको जोड़े, सारे पोजिशन, like, subscribe, ये सब को लाद में अपना फाइदा कीजिए, अगर आपको देखना है, so if you are getting benefit, comment करें, yes, benefit होड़ा, so keep watching, फुल बाद,